Dand dhauti थोड़ी एडवांस हमारी ये shuddi kriya का पार्ट माना जाता है। ये हृदय Dhauti के अंतर्गत आती है। अगर मैं मोटे तौर पर आपको बताऊं तो हृदय Dhauti में वस्त्र Dhauti आती है, वमन Dhauti आती है और dand dhauti आती है। जिसको हृदय रोग हो, जिसके पेट में अल्सर के फोड़े हों, जिसको हर्निया की शिकायत हो, जिसको उच्च रक्तचाप का दोष हो और महिलाओं को गर्भकाल में यह क्रिया नहीं करनी चाहिए। कठिन होने के नाते अगर किसी से नहीं होती तो इसके सीखने की विधि भी मैं आज आपको बताऊंगा। लेकिन सामान्यतः हम क्या करते हैं, तीन गिलास पानी, तीन से ज्यादा भी पी सकते हैं, पर नॉर्मली स्टैंडर्ड तीन गिलास का है। तीन गिलास पानी बिना ब्रेक के लगातार कुंजल की तरह पीना है। यह भी कुंजल का ही रूप है, बस कुंजल में हम उंगली डाल करके वैसे निकालते हैं, इसको पाइप से निकालते हैं। तीन गिलास पानी पी करके मुझे हल्का सा आगे की ओर झुकना है, यहां से हल्का सा बस। और जो पाइप है dand dhauti, ये लगभग ढाई फुट लंबी रबड़ की कैथेटर होती है। इसको यहां अगर नहीं हम लेकर के जाते हैं तो उसको पहले खूब अच्छे गर्म पानी के अंदर पांच सात मिनट डाल दें, फिर उसको एक दो बार धो लें, फिर इसका प्रयोग करना चाहिए। जीवा को बाहर निकाल करके इसको हल्का सा गले पे रखा जाता है। जैसे गले पे रखेंगे आपको उबकाई सी आएगी, उल्टी आई। जैसे उल्टी आने को लगे इसको हल्का सा जैसे पानी निगलते हैं इसको निगल लो। जैसे ही निगलेंगे ये एक दो तीन सेंटीमीटर अंदर चली जाएगी, फिर उसको थोड़ी सी फिर उबकाई आएगी, फिर अंदर, फिर उबकाई आएगी, फिर अंदर। जैसे जैसे वो करते रहेंगे ये अंदर चलती रहेगी। हमारी अट्ठाईस सेंटीमीटर लंबी, मतलब तीस सेंटीमीटर लगा लो, बारह इंच लंबी ये गले से लेके यहाँ तक लंबाई है। इसके बाद हमारा ये यहाँ पर वाल्व है, इस वाल्व से जैसे ही अंदर जाएगा ये, वो तीन गिलास पानी वहां पड़े हुए हैं और आप हल्का सा झुके हुए हो तो एक हिस्सा इसका बाहर होगा, एक हिस्सा इसका आमाशय होगा। जैसे ये आमाशय में जाएगा तो पानी के संपर्क में आएगा, पानी उसी समय बाहर उस पाइप से आना शुरू हो जाएगा। पानी को बाहर आने दीजिए, जब अंत में थोड़ा सा पेट को दबाइए, बचा हुआ पानी भी बाहर आ जाएगा। और बाहर निकालेंगे तो झटके से कभी भी भूल के भी मत निकाल देना, बहुत धीरे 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 पाइप को बाहर निकाल दीजिए। वो बड़ा कफ से धसा हुआ होगा तो उसको धो करके रख दीजिए। शुरू में शुरू में हफ्ता दो हफ्ता, ये हफ्ते में एक बार करने की क्रिया है। आप दो मिनट का शवासन कुंजल की तरह कर लीजिए, बाद में उसकी भी आवश्यकता नहीं पड़ेगी। रेगुलर ये क्रिया नहीं करनी चाहिए। जिसको इससे ना होती हो उनको क्या करना चाहिए, ये मैं दिखा दूं कैथेटर। <laughs> ये ये कैथेटर है जो हमें अमाशय तक पहुंचानी होती है, और डॉक्टर पहुंचाता है बाद में जब हम अंदर पहुंचते हैं, नहीं पहुंचाता? अपने आप डालता डालना सीख जाए तो फिर डर नहीं लगना और नौबत नहीं आनी। हाँ सुन लीजिए आप, जल्दी मत करो, मुझे मालूम है। ये बात समझ में आ गई आपको? इसको धीरे धीरे करना है। अगर जिससे बिल्कुल नहीं होती उसको करना क्या है, एक इसका बंद सिरा होता है, एक खुला सिरा होते हैं, दोनों खुले हैं, एक ज़्यादा खुला होता है, एक कम खुला होता है। जो कम खुला हुआ है वो यूज़ करना है, वो यूज़ करना है, और बहुत ज़्यादा नहीं डालनी। अंदाज़ा बतला रहा हूँ, अंदाज़ा इतनी अंदर जाती है सिर्फ, बाकी बाहर रहेगी। हाँ, एक फुट से थोड़ा ज़्यादा, लगभग सवा फुट लगा लीजिए आप इसको, क्योंकि 28 सेंटीमीटर ये आमाशय में भी 4-5 सेंटीमीटर जाएगी जाएगी, गला मुंह में भी 4-5 इसमें भी जाएगी, तो सवा फुट से ऊपर ही बनती है, कम नहीं बनेगी। ये बात बिल्कुल क्लियर हो गई आपको। सूखी dand dhauti क्या होती है, जिनसे ये नहीं होती उनको धीरे धीरे सिर्फ इतनी डालो पहले दिन, अगले दिन इतनी डालो, अगले दिन इतनी डालो, पानी पी करके नहीं, बिना पानी पी, इसे धीरे धीरे जब ऐसे डलने लग जाएगी, आप देखेंगे लगभग एक हफ्ता 10 दिन 8 दिन तब रेगुलर करते रहो। पानी तो है नहीं, वो तो बीच में से वापस लानी है आपको, फिर एक दिन हम इसमें कामयाब हो जाएंगे। एक बार मैं इसको आज करके दिखाऊंगा आपको, ताकि यहाँ से आपका एक अभ्यास शुरू होता है, और वो करेंगे जो इसको कर सकते हैं। यहाँ हम नहीं करवाएंगे, घर जा कर के खुद करें। हमने इसको स्टॉक में शायद ये 60 70 100 पीस मंगवाए हैं सिर्फ। अभी मैंने इसको किसी को देने की अनुमति नहीं दी, अगर किसी ने ली है तो वो गैर कानूनी तरीके से ली है और देने वाले ने भी ऐसे दिया है। वो आज से दरवाज़ा खोलना था मैंने, क्योंकि मैंने शुरुआत अपने शिरोताज से करनी है। आप मेरे क्या हैं बोलो, शिरोताज समझते हो ना? हाँ, तो शिरोताज से काम होगा हमारा शुरू। तो हम फिर अगले साल पूछेंगे, हर स्टेट में हम पाँच पाँच जैसे शंख प्रक्षालन करवाने वाले धीरे धीरे डेवलप हुए हैं, तो 5 7 10 15 हो जाएंगे, फिर 15 के 30, 30 के 40, 40 के 50, फिर नॉर्मल हो जाएगी ये बात। ठीक होगी ये बात? लाओ पानी। पानी सैलाइन ल्यूकवार्म वाटर भी हो सकता है, हल्का नमकीन गर्म पानी, वरना गुनगुना पानी ले लें, नॉर्मल पानी से नहीं करना, हल्का गुनगुना पानी। सैलाइन वाटर लेना है ले लो, नहीं तो नहीं, कोई ऐसी खास बड़ी बात है नहीं। ये नीचे रखवा देंगे, ये तो यहाँ, यहाँ भी हो जाएगा, वैसे तो हो जाएगा, पानी तो इसमें आना है। लो हाँ जी, हाँ ये ज़्यादा ठीक रहेगी। पानी गर्म है ना, चलो थोड़ा पीछे हो जाऊं, नज़र आ रहा है ना? ये उठा दो, ये उठा दो। वैसे तो बैठ के पीना चाहिए कागासन में, ऐसे कर लेता हूँ। 3 गिलास पानी हो गया ना?
अब डालो दोबारा पानी पानी डालो। पानी तीन गिलास पीना ही पड़ेगा। बस बस बस।
दिख रहा है आपको?
थोड़ा सा और और पिलाओ। बस बस। थोड़ा पानी इसको डालो। बस बस।
आ गया वाह।